रफी सहाब से मिलता जुलता आवाज एक ऐसा दमदार आवाज जिन्हें लोग अमता बचन की आवाज समझते थे जी हाँ दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं शबीर कुमार के बारे में आज के वीडियो में हम आपको दिखाएंगे 1981 में जब वो 26 यर के थे और 2010 में जब वो 55 यर्ज के होगे इसके बीच हर साल के उनके आवाज सुनाएंगे 1981 से पहले शबीर कुमार जी रफी साहव के बहुत सारे गाने गाते थे स्टेज प्रोग्राम में पहली बार उन्हें 1981 में उशाख खना जी मौका दी वर्भूट सौंग गाने के लिए फिर 1982 में उन्हें पहली बार आशाजी के साथ डुएट करने का मौका मिला ये है शबीर कुमार के बोल 1983 में इस फिल्म के बाद बॉलिवूट सिंगर में एक पहचान मिली मुझे की रेले से ही जूट न जाए मुझे दीने का शौब में पिता हूँ गम भुलाने को सारे दुनिया का बोज हम उठाते हैं टिंगुजी टिंगुजी मौलो लंगुजी शाम है ये कुछ कोई खुले के तरवासे पे कोई तक दे आहा याद तेरी आएगी मुझे को बड़ा सताएगी जिद्ये जूट लेके जाएगी अपने दिल से बड़ी धुश्मनी की इसलिए पहन तुम से दोश्री जब हम जवां होंगे जाने कहां होंगे लेकिन चाहूंगे वहां पर याद करेंगे आये सुनाते हैं जब एज उनका 29 एर्स था तुम याद ना आया करो आये सुनाते हैं सूपर हिट सौंग जब एज उनका 30 एर्स क्रॉस कर गया तेरी महरबानिया तेरी कदरदानिया तुम से मिलकर ना जाने क्यों और भी कुछी याद आता है याद आता है आज का अपना प्यार नहीं है जन्मों का ये नाता है चले सुनाते हैं 1986 के वो सूपर हिट सौंग आये सुनाते हैं जब एज उनका 32 एर्स क्रॉस कर गया चले सुनते हैं 1988 के वो सुपर हिट सौंग और ये है शबीर कुमार जी के बोल चले सुनते हैं जब एज उनका 34 एर्स कर गया इलको शायते गम ही देगे लंका में टंका बजाने आया बजरंगा आये सुनाते हैं 19 के वो सुपर हिट सौंग चले सुनते हैं जब एज उनका 36 एर्स कर गया चले अब सुनाते हैं 92 के वो सुपर हिट सौंग आये सुनाते हैं जब एज उनका 38 एर्स कर गया चले सुनते हैं 94 के वो सुपर हिट सौंग आये अब सुनते हैं जब एज उनका 40 एर्स कर गया चले सुनते हैं 96 के वो सुपर हिट सौंग आये सुनते हैं प्यारा सा सौंग जब एज उनका 42 एर्स कर गया चले सुनते हैं 98 के वो सुपर हिट सौंग आये सुनते हैं जब एज उनका 45 एर्स कर गया चले सुनते हैं 2000 के वो सुपर हिट सौंग आये सुनते हैं जब एज उनका 46 एर्स कर गया चले सुनते हैं 2002 के वो सुपर हिट सौंग 49 एर्स कर गया इसके बाद 2010 में वो आखिरी बार बॉलिवोड सौंग में नजर आएं चले देखते हैं अभी उनका कैसा आवाज है तो दोस्तों ये था शर्बिर कुमार जी का संगित सफर आई होप आपको वीडियो पसंद आये होगा वीडियो पसंद आये तो लाइक्स और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कर्वाज आवाज आपको वीडियो पस्टाइब करना मत भूलेगा